हाँ आइए हाँ प्र्स ч пत शुक्स में है grands आइए व्लोग इंकम टांक्स का हमारा फर्स लेक्चर लोगा तो है ये पहले थोड़ा बेजिक्श जानते आं इस्टे इसक लिए ऊट्रिक आहिए और इंकम टास इंडिया मिंखbacks एप्लिकेबल है ठीक है तो Income Tax Act बच्छों सबसे पहले 1961 में बनाया गया था Income Tax Act 1961 तो यह Act तब से एप्लिकेबल है और यह Act पूरे Whole of India में एप्लिकेबल है Whole of India including the state of Jammu and Kashmir में यह Act एप्लिकेबल है हर एक Act में बच्छों Section 1 जो होता है वो उसका Short Title and Commencement होता है तो मतलब Act का नामकरण यहां पर करते है Short Title and Commencement तो यह Act का Short Title है कि It is Income Tax Act और उसका Commencement मतलब यह Act कबसे Start कबसे लागू होगा तो यह Act लागू होगा 1st April 1962 से और कहां पर लागू होगा So Whole of India में यह लागू होगा बचों हर एक Act के Section 2 में Definitions होते हैं Law बनाता कौन है तो हर एक Law बनाता है हमारा Parliament Parliament Law को पास करता है और Law जो बनाता है जो Drafting करते हैं उसको Legislature बोलते हैं ठीक है ना तो जिन्होंने भी Law बनाया है Law बनाते बक्त उनको लगा कि जो भी Words वो Law में यूज करने वाले हैं उनको एक Specific मतलब देना है तो जो कोई भी Word उनको Specific मतलब देना है वो यहां पर Section 2 में वो Define करेंगे ठीक है जैसे Example मैं एक लेता हूँ च्छोटा सा के Person का क्या मतलब है तो हमें पता है जब भी कोई Person बोलेगा इंग्लिश में तो हमें लगेगा कोई Natural Human Being की बात कर रहा है बट Income Tax Act में अगर देखें तो Section 2 में Person Define किया गया है तो Person का मतलब वही लेना चाहिए जो Section 2 में बोला गया है तो इसका मतलब यह होता है कि हम कभी भी कोई Act अगर पढ़ते हैं तो Act पढ़ते वक्त हमें पहले यह देखना पड़ेगा कि कोई जो Word बोला गया है वो Word यह Section 2 में Define किया है कि नहीं अगर वो Word वहां पर Define नहीं हुआ है तो फिर हमें उसका Oxford का जो Normal Meaning है वो लेना पड़ेगा ठीक है बच्चों तो यह होगा Section 2 हर एक Act में जो Sections होते हैं उसमें Sub-Sections होते हैं और Clause होते हैं तो जैसे जैसे हम करते जाएंगे आपको बताएंगे जैसे हमारे पूरे Book को Chapter में और हर एक Chapter को Paragraph में हर एक Paragraph को Sub-Paragraph में Divide करते हैं वैसे ही हर एक act को sections में, subsections में और clauses में divide किया जाता है, तो आज के ये chapter में, आज के ये video lecture में हम लोग क्या देखने वाले हैं बचों, we are going to learn about two things, कुछ important definition हम लोग सीखने वाले हैं, और उसके बाद हम देखने वाले हैं, residential status, तो आये पहले देखने हैं कुछ important definition, पहला definition है assessment year का assessment year defined किया गया है section 2, subsection 9 में, तो मैं पढ़ता हूँ यहाँ से, assessment year means a period of 12 months, 12 months, starting from 1st April and ending on 31st March, मैं यहाँ पे एक और word add कर दूँगा आपके लिए, always, मतलब assessment year is always a period of 12 months, which will start from 1st April and end on 31st March, assessment year is also known as return filing year या tax year, मतलब जैसे यहाँ पे लिखा है, income of previous year 1819, तो हमने 1819 में जो income कमाया है, earn किया है, उसको next year में, मतलब assessment year 1920 में, assess करके, calculate करके, हमें government को वो return file करना होता है, तो assessment year is always a period of 12 months, which starts from 1st April and ends on 31st March, हमारा जो assessment year है, यह जो वीडियो है, उसमें हम बात करने वाले हैं, assessment year 1920 की, जो कि start होगा 1st April 19 को, और वो complete होगा 31st March 20 को, तो इसको short में 2019-20 ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, तो 1920 मतलब 1st April 19 को start हुआ, और 31st March 20 को यह complete हुआ, ठीक है, तो assessment year, section 2, subsection 9 में define किया गया है, which is always a period of 12 months, आइए देखते हैं, previous year का क्या मतलब है, तो previous year, यह word previous का मतलब है, previous to assessment year, ठीक है, तो इदर लिखा है, previous year in general is defined as a financial year immediately preceding the assessment year, previous year को हम लोग income year भी बोल सकते हैं, और उसको हम financial year भी बोलते हैं, तो previous year 18-19, previous year 18-19 मतलब क्या बच्चों, 1st April 18 से लेके 31st March 19, इस period में जो income हमने earn किया है, उसको हमें, यह हो गया अपना previous year, तो यह previous year में जो income हमने earn किया है, उसको next year, assessment year 19-20 में assess करके हमें tax वरना है, चीक है, तो in India, हम लोग सब लोग 1st April से 31st March का जो है, वो previous year follow करते हैं, government consider कर रहे ही कि इसको शायद change करें, तो next एक दो साल में शायद यह भी calendar year हो जाएगा, जो बाकी countries follow करते हैं, तो हम लोग ऐसा कह सकते हैं कि generally, हमने assessment year में always बोला था, बड़ previous year में मैं बोल रहा हूँ generally, generally previous year यह 12 महिने का time होता है, generally, not always, मतलब अगर कोई नया source of income इस साल generate हो रहा है, जैसे example मैंने इस साल यहाँ पर लिखा हुए example में, कि Mr. X sets up a new profession on 1st November 18, तो उसके लिए जो पहला previous year होगा, वो 1st November 18 को start होगा, और वो end होगा 31st March 19 को, तो इनका जो previous year है, वो actually April से March नहीं होगा, 1st year में it will be from November to March, पर उसका assessment year होगा 1920, ठीक है, तो ऐसे हो सकता है कि कोई एक assessi है, जिसका previous year incomplete है, पूरा 12 महिना नहीं है, पर assessment year पूरा complete साल है, ठीक है, तो यह था definition previous year का, उसके पहले हमने किया definition assessment year का, जैसे मैंने पहले बताया, income tax में person का मतलब कुछ लगी है, तो यह देखते है, income tax में person का मतलब क्या है, so person is defined in section 2, subsection 31, according to section 2, subsection 31, अब person includes, includes का मतलब person के definition में यह सब आ जाते हैं, पहला individual, हम आप all natural human beings, इसमें minors भी आ गए, handicapped persons भी आ गए, senior citizen भी आ गए, सारे individuals, Hindu undivided family, a company, company में Indian company भी आ गया, और foreign company भी आ गया, a firm मतलब जिसको हम partnership firm बोलते हैं वो, association of person इसको short में AOP बोलते हैं, और body of individual इसको short में B.O.I. बोलते हैं, as the name suggests, body of individual मतलब एक ऐसा body जिसमें सिर्फ individual ही member हो सकते हैं, जैसे example कोई trust, trust of educational institute, तो उसमें सारे जो trustees हैं, वो सारे के सारे individual होते हैं, तो B.O.I. का मतलब body of individual, A.O.P. और B.O.M.I. कोई जादा फर्क नहीं है, इदर association of person लिखा है, मतलब से example हमारा जो cooperative housing society है, जहां पर हम रहते हैं, तो उसमें members कौन हो सकते हैं, individual भी हो सकता है, एक H.O.F. भी member हो सकता है, तो इसका मतलब association of person में, it is association where anybody who is a person can be there, local authority, local authority मतलब जो हमें sanitation वगेरे services प्रवाइड करता है, जैसे BMC हो गया, नगरपालिका हो गया, ग्राम पंचायत हो गया, उस सबको local authority बोलते हैं, और every artificial person not falling within any of the preceding categories, artificial person मतलब जो national human being नहीं है, और वो उपर के 6 category में से किसी भी में fall नहीं हो रहा है, then it is considered as artificial person which is not falling under the above category, इसका example हमने नीचे दिया है, आये देखते हैं example last वाले का, तो artificial juridical person not falling in the above category includes an idol, a deity और a university, तो say Mumbai University will come here in artificial juridical person, तो person की बैचों साथ categories हैं, individual, HUF, company, firm, AOP और BOI, local authority और any artificial person, आये अब हम study करते हैं, यह कुछ examples दिये यहाँ पर, जो अब देख सकते हैं, Mumbai University is a artificial person, challenge tutorials private limited, so यह एक company का नाम है, Mumbai Municipal Corporation, यह एक local authority है, Manan Prakashan Limited, so it's a company, HDFC Bank Limited is also a company, then a partnership firm, then joint family of Mr. B, Mrs. B and their son, यह Hindu undivided family है, Sai Baba Temple Trust consisting of trustees, वो हो गया, body of individual, Mr. Bhaven हो गया, individual, बच्चे लोग यहाँ पर कभी mistake करते हैं, SS and company, ऐसे लिखा है, तो and company मतलब उनको लगता है, यह partnership firm है, तो ऐसा नहीं है, इदर क्या लिखा है, SS and company है, soul proprietorship concern, तो मतलब यह जो है, वो individual है, यह कोई partnership firm नहीं है, ठीक है, partnership firm में कम से कम दो लोग होने चाहिए, आइए देखते है, next definition of the word assessi, तो assessi is defined as section 2, subsection 7, इसका simple मतलब बताओं बच्चों आपको, तो assessi मतलब कोई भी एक person, कोई भी एक person, जिसके उपर responsibility है, tax pay करने का, ठीक है, either on his own income, और on income of somebody else, तो example, मेरा लड़का है, जो खुद minor है, पर उसकी income के उपर tax pay करने का जवाफदारी मेरा है, तो मैं एक assessi हो गया, ठीक है, तो assessi means a person who is liable to pay tax on his income, और on somebody else's income, ठीक है, अभी हम करते हैं, next part, residential status and scope of income, तो before we start this, let me ask you some questions, तो अगर, say, कोहली, तो कोहली गया West Indies में match खिलने के लिए, और वहाँ पे वहाँ की कोई company को endorse किया, उसने और उससे उनको advertisement के पैसे मिले, तो उस advertisement के पैसे पे, इंडिया में उसको tax भरना पड़ेगा या नहीं, दूसरा question पूछते हैं आपसे, say, AB Develiers, AB Develiers इंडिया में आया IPL खिलने के लिए, और इंडिया में उसने, हम देखते हैं काफी सारे advertisements में, वो लोग होते हैं इंडिया के IPL के दौरान, तो इंडिया में उसको advertisement से पैसे मिले, तो क्या वो इंडिया में taxable होंगे के नहीं, तो ऐसे कुछ प्रशन है जिसका answer जानने के लिए, हमें ये दो चीज़ें जाननी पड़ेगी, एक है residential status, पहला part है, और residential status जानने के बाद हम जानेंगे scope of income, scope of income में हमें ये जो बाजू में प्रशन लिखे हैं, उसका हमें answer मिलेगा, जो कि हम next video में लेने वाले हैं, ये वीडियो में हम सिर्फ residential status को cover करने वाले बच्चों, ठीक है, तो आईए देखते हैं, residential status, तो individual का residential status हम लोग पहले ले रहे हैं, और individual के residential status में तीन पाट्स हैं बच्चों, individual के residential status को, हम R, let me start a fresh page, fresh page में मैं लिखता हूँ, individual, तो individual का residential status पहले broadly दो category में divide किया जाता है, one is R and another is NR, तो एक individual R कब होता है, residential status में उसको R कब बोलते हैं, resident और इधर मैं लिखता हूँ, non-resident, resident and non-resident, ठीक है, तो एक individual resident कब कहलाया जाता है, जब वो कुछ basic condition fulfill करें, basic condition section 6, subsection 1, A में बोली गई है, अच्छा, before I go ahead, residential status जो हम सीख रहे हैं, उसका citizenship से कोई connection नहीं है, citizenship कहां कहां पर आने वाली है, मैं बताऊंगा आपको जब आएगी, पर हम जो सीख रहे हैं, वो income tax act है, वो कोई citizenship act हम लोग नहीं सीख रहे हैं, तो कोई non-Indian भी resident हो सकता है, और कोई Indian भी non-resident हो सकता है, So please understand, we are not learning here residential, we are not learning citizenship, we are learning about residential status. So, individual को resident कब बोलते हैं, an individual is called as a resident, if he stays in India, if he stays in India, for 182 days or more in previous year 18-19, मतलब कोई individual अगर इंडिया में इस साल 18-19 में 182 days या ज़्यादा रह जाता है, then that individual is called resident in India, अगर कोई individual ये condition फुल्फिल नहीं करता है, तो उसके लिए हमें दूसरा condition चेक करना पड़ेगा, मतलब second condition हम तब ही चेक करेंगे, जब पहला फुल्फिल नहीं हो रहा है, तो second condition क्या है, second condition में दो पार्ट है, 6-1-B-1, stay is 60 days or more in previous year 18-19, and second condition है, stay is 365 days or more in 4 preceding previous year, तो पहला condition है कि previous year 18-19 में 60 days रहना चाहिए, and है बचों यहां पे, and पिछले चार सालों में, पिछले चार साल मतलब कौन से चार साल, तो 18-19 को छोड़ दीजे, 17-18, 16-17, 15-16, and 14-15, यह चार साल का, total stay अगर 365 days या उससे ज़्यादा है, then that person, that individual is resident in India for the previous year 18-19, ठीक है, यहां पे notes में से हम देख लेते हैं फड़ा फड़ से, तो, तो हमने लिखा है, section 6-1, an individual has to stay in India, in the previous year for 182 days or more, और है यहां पे, और है B condition, B में दो condition है बच्चों, इधर क्या है, individual has to stay in the previous year for 60 days or more, and should stay in India for 365 days in 4 preceding previous years, ठीक है, तो, या तो कोई individual पहला condition फुल्फिल कर ले, अगर पहला फुल्फिल नहीं होता है, तभी हम second चेक करेंगे, पर second में दोनों फुल्फिल होना चीए, this as well as this, तो example लेते हैं कि कोई individual पहला फुल्फिल कर रहा है, पर second फुल्फिल नहीं कर रहा है, तो क्या वो resident बनेगा उस साल के लिए, नहीं, वो उस साल के लिए resident नहीं बनेगा, ठीक है, कुछ special condition है, जहां पे उन individual को, यह जो 61B condition है, वो applicable नहीं होगा, मैं सिर्फ बोलने के लिए, उनको बोलूँगा, special individual, ठीक है ना, special individual, special individual के लिए, क्या exception है बच्चों, उनके लिए 61B condition applicable नहीं होगा, मतलब बोलोग resident तभी होंगे, जब उनका first condition satisfy हो रहा है, otherwise वो non-resident हो जाएंगे, तो वो ऐसे तीन category के individual है, पहला, Indian citizen, देखो यहाँ पे citizen शिपार है बच्चों, Indian citizen, leaving India, India छोड के जा रहा है, क्यों जा रहा है इंडिया छोड के, job करने के लिए, for the purpose of employment, so if an Indian citizen, is leaving India, in the previous year for employment, then he is a special individual, second case में, Indian citizen, going out of India, out of India जा रहा है, और क्यों जा रहा है, he is a crew member, on a Indian ship, तो example ले ले लेते हैं, रुस्तम का, तो अगर रुस्तम जा रहा है, इंडिया छोड के, ship में, out of India, then he is a special individual, ठीक है ना, और third category, third के उपर जाने के पहले, एक बार repeat करते हैं, यह पहले दोनों category में, आप देख सकते हैं, यह Indian citizen के लिए है, और यह condition दोनों लीविंग इंडिया के लिए, इंडिया से बाहर जा रहा है उसके लिए है, third condition में, it is Indian citizen, और a person of Indian origin, यह यहाँ पर आड़ हुआ है, और coming to India for a visit, visit का मतलब होता है, temporary stay, तो इसमें दो conditions हैं, दो लोग हैं रादर, एक Indian citizen है, और a person of Indian origin, coming to India for a visit, तो उसके लिए, यह जो 6-1-B condition applicable नहीं होगा, person of Indian origin का क्या मतलब है, तो person of Indian origin का मतलब है, कि वो खुद, या फिर उसके parent, या फिर उनके grandparent, का birth, हमारा partition हुआ, इंडिया और पाकिस्तान का, उसके पहले उनका birth इंडिया में हुआ होना चाहिए, मतलब 15th August 1947 के पहले, या तो वो individual खुद, या उसके parent, या उसके grandparent, जब हम बोल रहे है grandparent, तो वो paternal और maternal दोनों हो सकते, मतलब दादा दादी, नाना नानी, कोई भी इंडिया में, बॉन हुआ होना चाहिए, ठीक है, तो अगर कोई individual एक special individual है, तो उसके लिए, ये तीनों condition में, वो special individual होगा, और अगर वो special individual है, तो उसके लिए 61B condition applicable नहीं होगा, ये पूरी conditions को है ना, मैंने यहाँ पे एक table format में बनाया है, यहाँ पे, तो status of an individual based on condition, इसको हम बाद में लेंगे, क्योंकि हमने अभी तक ordinary residence सीखा नहीं है, तो पहले residential status complete करते हैं, इसके लिए कुछ points है यहाँ पे, जो important points है वो मैं आपको बता दूँ, अगर question में, overly information नहीं दिया है, मतलब जो assess ही है, जो individual है, वो कब आया इंडिया और कब गया, वो details अगर नहीं दिया है, तो 24 hours का total, हम नहीं कर पाएंगे, कि वो कितना time इंडिया में था, in that case, day of arrival as well as day of departure, दोनों इंडिया में गिनेंगे, I will repeat, कि अगर, कोई individual इंडिया में कब आया है, और कब गया है, वो detail अगर नहीं दिया है question में, तो जिस दिन इंडिया में आया है, और जिस दिन इंडिया से जा रहा है, ये दोनों दिन हम इंडिया का stay गिनेंगे, पर अगर question में, hourly information दिया है, इसे example लेते हैं, कि वो second September को, 7 बजे इंडिया में आया, तो second September को, वो इंडिया में कितने hours के लिए था, तो 7 से लेके, रात को 12 बजे तक वो इंडिया में था, मतलब 7 से 12 पांच घंटे, और फिर 12 से 12 बारा घंटे, so 19 hours वो second September को इंडिया में था, फिर से 20 September को वो इंडिया से चला गया, और वो इंडिया से गया, दोपहर को 2 बजे, 2 पी एम को, मतलब रात के 12 से दोपहर के 2 बजे तक, तो 12 प्लस दो, 14 hours वो इंडिया में था, अब दोनों दिन, वो पूरे दिन इंडिया में नहीं था, 19 और 14, पर दोनों दिनों का टोटल अगर मैं करता हूं, 19 और 14, तो 33 hours होते हैं, 19 प्लस 14 होते हैं, 33 hours, 33 hours को, हम एक दिन पकड लेंगे, because it is more than 24 hours, ठीक है, तो अगर ये information ही नहीं दिया है, कि second को वो कब गया, 20th को वो कब गया, ये information अगर question में नहीं दिया है, तो हम दोनों दिन, day of arrival, as well as day of departure, दोनों दिन को हम stay in India, assume करेंगे, ठीक है, बाकी notes को मैं PDF में, comment section में डाल दूँगा, इसके बाद के वीडियो में, हम residential status के sums करेंगे, ठीक है, thank you very much.